नमस्कार दोस्तों, मैं Soumyo Roy और मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel पे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को Golden Cross के बारे में बताने वाला हूं। Golden Cross जो Pattern है वो कैसे आप यूज कर सकते हो, कैसे ट्रेडर्स Golden Cross को यूज करके बुलिश ट्रेंड प्रेडिक्ट करते हैं और प्रेडिक्ट करने के बाद Trade ओपन करते हैं, या तो अपना बाई और सेलिंग पोजीशंस के बीच में डिसाइड करते हैं कि बेसिकली उन लोगों को क्या सबसे ज्यादा फायदा पहुंचाएगा। पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को डेथ Cross के बारे में बताया, मैंने आप लोगों को यह भी बताया कि कौन सा पीरियड वैल्यू आप लोगों को लेना है, क्या कलर आप लोग चूज कर सकते हो आपका जो इंडिकेटर्स है उस पे, क्या क्या चेंजेस आप लोग कर सकते हैं एंड कैसे आप लोग ड्रैगन Trade यूज कर सकते हैं या ड्रैगन Trade ओपन कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को Golden Cross के बारे में बताऊंगा और golden cross basically death cross का एकदम ऑपोजिट है। तो अगर आप डेथ Cross का वीडियो नहीं देखे हो तो पिछला वीडियो को जरूर जाके देखिए, पूरा वीडियो देखिए, तब जाके आपको समझ में आएगा असली मसला क्या है। अभी मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि कैसे हम लोग सेटअप करते हैं ये Pattern जिसका नाम है Golden Cross. लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर पहला बारी आप मेरे यूट्यूब चैनल पे बधा रहे हो तो, और बेल आइकन को तोड़ दो कि हर एक नया वीडियो जब भी मैं अपलोड करूं आप लोगों को पहला नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और वीडियो को अंत तक देखिए, क्योंकि अगर आप अंत तक नहीं देख रहे हो then you are doing a mistake, you are putting your money and your time at risk. ठीक है, अंत तक वीडियो देखिए, जब आपको टाइम मिलेगा तब आप वीडियो देख सकते हो, लेकिन पूरा वीडियो देखना जरूरी है। तो सबसे पहले इंडिकेटर्स टैब पे चले जाएंगे, दो सिंपल मूविंग एवरेज लेके आएंगे। जो डेथ Cross था, डेथ Cross पे आप लोगों ने देखा था कि पहला जो decision making simple moving average है, जो लोअर या shorter period simple moving average है, उसका मैंने पहले रखा था 50 पीरियड वैल्यू, और जो लॉन्गर पीरियड या सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जो डिफाइन करता है उसका मैंने पीरियड वैल्यू रखा था 200। लेकिन आज मैं थोड़ा चेंज करने वाला हूं। Golden Cross के लिए हम लोग 30 और 30 और उसके साथ साथ 200 पीरियड वैल्यू हम लोग यूज करेंगे। ठीक है, ये जो 200 रेड कलर का जो आइकॉन, रेड कलर का जो लाइन आप लोगों को दिख रहा है सिंपल मूविंग एवरेज का, ये बेसिकली सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का काम करता है। और सिंपल मूविंग एवरेज 30 जो है ये आपको बेसिकली ट्रेंड के बारे में बताता है। तो Golden Cross का मतलब क्या है? Golden cross basically death cross का ऑपोजिट है। और Golden Cross में आपको ये पता चलता है कि जब shorter period simple moving average longer period simple moving average को इंटरसेक्ट कर रहा है और चार्ट के नीचे से या तो आपका कंप्यूटर स्क्रीन या मोबाइल स्क्रीन के नीचे से ऊपर के तरफ ग्राफ आपको फॉर्म होते हुए दिख रहा है, इसका मतलब यह है कि यहां पे एक अपवर्ड या बुलिश ट्रेंड आ रहा है और ट्रेडर को यहां पे सजग हो जाना चाहिए कि यहां पे मार्केट बढ़ने वाला है, प्राइस ऑफ the asset जो है वो बढ़ने वाला है। उसी हिसाब से वो लोग बाइंग सेलिंग डिसीजंस या Trade ओपनिंग डिसीजंस, जैसे हम लोग यहाँ पे करते हैं अप Trade या डाउन Trade. अप मतलब प्राइस बढ़ेगा, उस पर आप प्रेडिक्ट कर रहे हो एंड प्राइस बढ़ते गया तो आपको profit होगा और आप उस profit का लाभ उठा सकते हो, उस profit का जो Trade होगा उसको प्रेडिक्ट कर सकते हो आप Golden Cross Pattern के द्वारा। ठीक है, यूरो यूएसडी आप लोग मेरे चार्ट पे देख रहे हो अभी, लेकिन यूरो यूएसडी पे अभी डेथ Cross होने जा रहा है। कुछ टाइम पहले यहाँ पे Golden Cross था, तो हम लोग ऐसा एक चार्ट यूज करेंगे जिसमें हम लोगों को Golden Cross दिखेगा। ये देखिए, ये जो चार्ट है यहाँ पे अभी भी Golden Cross हुआ नहीं है, लेकिन Golden Cross के नजदीक ये जा रहा है। अभी अगर हम लोग को Golden Cross यहाँ पे करवाना है, अगर हम लोगों को Golden Cross Pattern या Pattern हम लोगों को अगर डिफाइन करवाना है तो हम लोग ये भी कर सकते हैं। सिंपली हम लोग अपना पीरियड वैल्यूज को चेंज कर सकते हैं। और सबसे पहले मैं एक मोमेंटम Trade लेता हूं यूरो न्यूजीलैंड डॉलर पे 3 मिनट का $352 का एक Trade, और यहाँ पे मैं ड्रैगन Trade लिया हूँ, दो ड्रैगन Trade. तुरंत आप लोगों ने देखा कि पहला Trade जो था, पहला Trade मैंने 3 मिनट का लिया जिसको हम लोग मोमेंटम Trade बोलते हैं। उसी के साथ साथ तुरंत जब यहाँ पे चार्ट पे करेक्शन हुआ, मैंने अपना टाइम फ्रेम को कम करके 1 मिनट किया और यहाँ पे दो 350, 350, $700 का यहाँ पे मैंने अपवर्ड Trade ओपन किया जिसको हम लोग ड्रैगन Trade बोलते हैं। और एक चीज मैं आप लोगों को बता दूं कि एक एक कैंडल स्टिक यहाँ पे आपको 1 मिनट का प्राइस फ्लक्चुएशन दिखा रहा है, ठीक है। तो आप इस हिसाब से यहाँ पे प्रेडिक्ट करते हो और आप इसी हिसाब से Golden Cross का यूज कर सकते हो। Golden Cross का जो सिग्नल जनरेटिंग कैपेसिटी है, सिग्नल जनरेट हुआ है यहाँ पे और चार्ट ऊपर की तरफ जा रहा है। Golden Cross मतलब price is moving up, the security price or the asset price or the currency price is moving up against the other। और यहाँ पे हम लोगों ने Trade ओपन किया। आप लोगों ने देखा दो ड्रैगन Trade मैंने ओपन किए थे, दो ड्रैगन Trade हम लोगों को यहाँ पे profit हुआ। ये रहा मेरा दो Trade आप लोगों के सामने और एक एक्टिव Trade है जो कि $350 का है। अभी भी उसमें मुझे 1 मिनट 37-34 सेकेंड का टाइम बचा हुआ है। तो थोड़ा वेट करेंगे और देखेंगे कि इसका अल्टीमेट रिजल्ट हम लोगों को क्या आता है। दोस्तों, बहुत किसी का आप लोगों में से जो लोग मेरे साथ डेली trading करते हो, मेरा सिग्नल्स फॉलो करते हो, फ्री सिग्नल्स है बेसिकली, वो आप लोग मुझे हमेशा ये पूछते हो कि सर ड्रैगन Trade के लिए तैयारी कैसे किया जाए। मैं फिर से आप लोगों को बताता हूं कि ड्रैगन Trade से पहले आप लोगों को मैं मोमेंटम सिग्नल देता हूं। मोमेंटम Trade का जहां पे मेरा Trade टाइम फ्रेम रहता है 4 minute, 5 minute, 3 minute, 7 minute, 6 minute. तो जहां पे मोमेंटम Trade मैंने एग्जीक्यूट किया, उसके बाद हम लोगों को मौका मैं हमेशा ढूंढता हूं ड्रैगन Trade एग्जीक्यूट करने का। ड्रैगन Trade मतलब सडन जो चेंजेस है चार्ट में उसको मैं ढूंढने का प्रयास करता हूं, ठीक है। तो सडन चेंजेस के लिए क्या करना है, खुद को रेडी रखने के लिए सबसे पहले 1 मिनट कर लेना है आपका जो Trade टाइमिंग है उसको। ड्यूरेशन 1 मिनट हो गया, आपने अपना इन्वेस्टमेंट अमाउंट चूज कर लिया। इन्वेस्टमेंट अमाउंट चूज करने के बाद आप सिर्फ मेरा सिग्नल का वेट करो। जैसे ही आपको सिग्नल मिले ड्रैगन अप, मतलब आपको ये बटन, ग्रीन बटन दबा के अप Trade ओपन करना है। जब भी आपको सिग्नल मिले ड्रैगन डाउन, आपको डाउनवर्ड ये रेड बटन प्रेस करके डाउनवर्ड Trade ओपन करना है। It's that easy, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे मेरा जो मोमेंटम Trade था, मेरा जो पहला Trade था, पहला Trade में मुझे यहाँ पे लॉस हुआ है। एक काम करेंगे, यहाँ पे हम लोग अपना जो Trade अमाउंट है उसको चेंज करते हैं और यहाँ पे मैंने 3 मिनट का एक Trade ओपन किया है। फिर से यहाँ पे मुझसे गलती हो गया। अभी हम लोग ड्रैगन Trade ओपन करेंगे $350 का।
ठीक है, 1 मिनट पे चले गए, यहाँ पे Trade ओपन करेंगे। ये रहा दो ड्रैगन Trade मैंने 350 350 का ओपन किया है और एक मेरा मोमेंटम Trade है जिसका $150 का वैल्यूएशन है। $150 मैंने यहाँ पे इन्वेस्ट किया है। Now let's wait and watch, देखते हैं कि यहाँ पे हम लोगों को किस तरीके से रिजल्ट मिलता है। क्योंकि दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, हम लोग हाई स्पीड trading कर रहे हैं, हम लोग फ्लक्चुएशंस, जो एसेट प्राइस है, एसेट प्राइस का फ्लक्चुएशंस पे Trade कर रहे हैं। तो आप लोगों को ये पता ही है कि स्ट्राइक प्राइस हमेशा चेंज होते रहता है और यहाँ पे ड्रैगन Trade रिस्की Trade तो है ही, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस कर सकते हो बहुत ज्यादा मेरे जैसा, और अगर आप हर एक तरीके का पीरियड वैल्यू यूज करके प्रैक्टिस कर सकते हो, हर एक मार्केट में आप प्रैक्टिस करो, वॉलेटिलिटी देख के, मार्केट का ट्रेंड समझ के, तब आपको profit करने से कोई नहीं रोक सकता है। ये आपके ऊपर बहुत ज़्यादा निर्भर करता है, ये आपके ऊपर बहुत ज़्यादा निर्भर करता है कि आप किस लेवल से एक्सपेरिमेंट कर रहे हो। तो दो ड्रैगन Trade मैंने ओपन किए थे, दो ड्रैगन Trade पे मुझे profit है और 1 मिनट 30 सेकंड बचा हुआ है मेरा मोमेंटम Trade एक्सपायर होने में, जिसमें $150 का मैंने पूंजी लगाया था। अभी वेट करेंगे, चार्ट मूव कर रहा है धीरे धीरे, थोड़ा बहुत करेक्शंस हो रहे हैं, चार्ट मूव हो रहा है। लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों को जो अल्टीमेट चीज है वो बताना चाहता हूं कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हो, अगर आपको trading पे इंटरेस्ट है, if you want to trade along with me every Monday to Friday and get free signals, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, मेरा जो सेकंड लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो मेरा ग्रुप का लिंक है, जिस ग्रुप में मैं आप लोगों को इंफॉर्मेशन देता हूं trading के बारे में, मार्केट के बारे में। वो ग्रुप ज्वाइन कीजिए। अगर आपके पास अभी भी trading अकाउंट नहीं है, अगर आप पहला बारी trading के बारे में सुन रहे हो, समझ रहे हो और आपको इंटरेस्ट है या इंटरेस्ट आप डेवलप करना चाहते हो, तो पहले अपना trading अकाउंट बना लीजिए। जो पहला लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उससे आप आपका trading अकाउंट बना सकते हैं and you will get 10,000 demo balance to practice. जान लीजिए, प्रैक्टिस मेक्स you perfect. और अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो, अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो, तो तीसरा जो लिंक है वो मेरा डायरेक्ट कॉन्टैक्ट है। आप मुझे टेलीग्राम मैसेंजर पे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो, जो भी आपका डाउट है वो पूछ सकते हो and I will be happy to answer you whenever I am free. अभी आप लोग देख रहे हो कि 1 सेकेंड का टाइम बचा हुआ है और यहाँ पे मेरा जो मोमेंटम Trade था 3 मिनट का, वो भी मुझे profit हुआ है। यहाँ पे 4 पिप का डिफरेंस है ओपनिंग और क्लोजिंग पोजीशन में। और अभी भी आप लोग देख रहे हो कि जो Golden Cross है, Golden Cross अभी भी मार्केट पे एग्जिस्टिंग है और Golden Cross यहाँ पे अच्छे से काम कर रहा है। तो दोस्तों मुझे आज्ञा दीजिए, वीडियो को अंत तक देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। मैं मिलूंगा आप लोगों के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।